हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका स्वागत है food किचन लैब में। और आज हम बनाने वाले हैं tamatar की खट्टी मीठी सी chutney. और इस chutney की खास बात यह है कि इसमें हम लोग ने गुड़ या चीनी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है। तो इसके लिए मैंने लिया है ये लाल लाल tamatar, इसको धो लिया है। धो के हम इसको इस तरीके से काट लेंगे। बहुत ज़्यादा महीन नहीं काटा है, हल्का सा मोटा ही इसको हमने काटा है। और अब एक कढ़ाई में हम लोग लेंगे थोड़ा सा तेल। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें हम लोग डालेंगे पचफोरन। पचफोरन में हम लोग जनरली मेथी, सरसों, सौंफ और मंगरेला का इस्तेमाल करते हैं और उसके साथ में हम लोग डाल देंगे यहाँ पे खड़ी लाल मिर्च। तो ये हो गया हमारा पचफोरन तैयार। और ये हमारा जब हल्का सा लाल हो जाएगा तब हम लोग इसमें डालेंगे जो tamatar हमने काट के रखे हैं उसको हम लोग इसमें ऐड कर देते हैं। और tamatar जल्दी गल जाए इसलिए हम लोग यहाँ पे डाल दे रहे हैं नमक। और इसको हम लोग कर देंगे इसमें अच्छे से मिक्स और ढक कर अब हम लोग इसको पकाते हैं। तब तक पकाएँगे कि जब तक हमारा जो tamatar है वो अच्छे से गल नहीं जाए। तो चलिए बीच बीच में अब हम लोग इसको चेक करते रहेंगे। तो अब हम इसको चेक कर लेते हैं कि जो tamatar है वो हमारा अच्छे से गला है कि नहीं गला। tamatar गल तो गया है बट बहुत ही अच्छे से अभी नहीं गला है। तो अभी हम लोग थोड़ी देर और इसको इसी तरीके से पकाएँगे और बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे, हल्का सा मैश करते रहेंगे, जिससे जो हमारे tamatar की chutney है वो बिल्कुल एक जैसी बन के तैयार होगी। जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में बोला था कि इसको मीठा करने के लिए हम लोग इसमें गुड़ या चीनी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। यहाँ पे हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं अमावट का, जो कि मार्केट में इजीली अवेलेबल होती है और इसको डालने से जो chutney है उसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा होता है। तो यहाँ पे जो अमावट है मैंने उसको छोटे-छोटे से पीसेस में काट लिया है ताकि वो इसमें आसानी से मिल मिक्स हो जाए। अब इसको हम लोग डाल देते हैं chutney में। इससे जो मिठास आएगी वो chutney को एक बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर देगी। और इसी के साथ यहाँ पे मैंने डाला है डेट्स को। डेट्स के जो बीज है उसको मैंने निकाल लिए हैं। और इसके साथ ही हम लोग इसमें डाल देते हैं काजू को। काजू को मैंने सिर्फ दो पीस में से दो पीसेस में डाला है। इन सब चीज़ों को डाल के हम लोग आपस में अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। आप चाहें तो यहाँ पे गुड़ और चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट खजूर और अमावट से बहुत ही अच्छी सी मिठास आती है जो chutney को और भी ज़्यादा टेस्टी बना देती है। अब इसको ढक कर हम लोग अच्छे से इसको पकने देंगे। और जिस तरीके से मैंने आपको बताया था शुरुआत में कि हम लोग को इसको इस तरीके से मिक्स करना है, हल्का सा मैश करते करते, उसी तरीके से हम लोग इसको जब भी चलाएंगे हम लोग इसको मैश करते जाएंगे। तो अब ढक कर हम लोग इसको पकने देते हैं।
तो देखिए, chutney अब थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है पहले से और आप देख रहे होंगे कि जैसे पहले tamatar और पानी तो अलग-अलग दिख रहा था, अब ये थोड़ा सा मिक्स टाइप का दिख रहा है। तो बस इसी तरीके से हम लोग चलाते हुए chutney को और पका लेंगे, क्योंकि अभी भी जो है इस स्टेज में भी पानी काफ़ी ज़्यादा है, तो इसका जो tamatar का रस है वो हमको थोड़ा सा और कम करना है। तो चलिए इसको और अब हम लोग पका लेते हैं। जैसा कि अब आप देख रहे हैं जो chutney है वो थोड़ा सा गाढ़ी हो चुकी है। तो देखिए एक बार मैं आपको चला के दिखाती हूँ और ये बिल्कुल अब ऐसा लग रहा है कि जैसे पूरा आपस में ये अच्छे से मिक्स हो गई है। तो इसी तरीके की chutney हमको बना के तैयार करना है और जो ये टेक्सचर है ये बहुत ही परफेक्ट टेक्सचर chutney का आया है। इस chutney को हम लोग फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। आराम से आप आठ से दस दिन इस chutney को खा सकते हैं। इस chutney को आप पूड़ी के साथ खाइए या पराठे के साथ खाइए तो ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो ठंड में इस chutney को मैं अपने घर में ज़रूर बना के रखती हूँ, क्योंकि ये chutney मेथी का पराठा, आलू का पराठा, गोभी का पराठा हर किसी के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। तो ये मेरी chutney की recipe आप लोग को कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए bye bye and take care.